लोगसभा चुनाओं हार जाने के बाद भी केंद्री मंत्री मंदल में अपनी जगब बनाने का करिश्वा जिन दो लोगों ने कर दिखाया है वो निष्चे तोर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी के प्रिये प्रात्र होंगे इन में से पहला नाम है अरुन जेटली का जो केंद्री रक्षाइवं वित्रमंत्री बने हैं वही दूसरा नाम है इस्मरती रानी का जो अभी नहीं की प्रष्ट भूमी से राजनीती में आई हैं 2014 के लोगसभा चुनाओ में उत्रप्रदेश की अमेठी सीट से कॉंग्रेसी दिगच राहुल गांधी को चुनोती दी थी इस्मरती रानी ने तबी से वही आमादमी पार्टी के कुमार विश्वास भी मैदान में थी इस नती वो चुनाओ एक लाग से भी जादा वोटों से हारी थी इसके बाद भी भारती जंता पार्टी ने उनमें फिर से भरोसा जताया है सत्रवी लोगसभा के चुनाओ में उन्हें अमेठी से ही टिकेट दिया गया है स्चार टीवी के ख्याद भारावाहिक क्योंकि साज भी कभी बहु थी कि स्थापित बहु इसमते इरानी भी उन लोगों में शुमार थी जो 2002 के गुजराद दंगो के लिए नरेंद्र मोदी के आलोचना करते रहे हो और मुख्य मंत्री पत से स्तीफा मांगा हो हलाकि उसके दो साल बाद ही वो भाचपा में अपचारिक तौर पर शामिल हो गई और बड़ी तेजी के साथ राजनितिक सीरियां चड़ने लगी गुजराद से ही राजसभा में चुने गई और केंद से मंत्री तक बनी आज भी है हिंदी और अंग्रेजी पर समान अधिकार रखने वाले इसमती जब भाशन देती हैं तो शोताओं को मंत्र मुग्द कर देती हैं जहां तक व्यक्तिकत जीवन का सवाल है उनके पती जूबी निरानी पार्सी है उनके दो बच्चे है बेटा जोहर और बेटी जोईश उनके पती की पूर पतनी मोना की भी एक बच्ची है शैनियल वे भी उनके ही परिवार का हिस्सा है वे एक बार फिर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी से अमेठी में मुकाबला करने के लिए तैयार है नतीजा क्या होगा इसके लिए मई के तीसे सपता का इंतिजार करना होगा